ससती रेंज में बढ़िया स्मार्टफॉन तलास कर रहे हो, तो ये वीडियो आपके काम की है, क्या आज मैं लेके आया हूँ टेक मो और आइटल कमपणी के दो जबर्दस ससती रेंज में आने वाले स्मार्टफॉन जिसमें हमारे पास है Tecno का latest Tecno Spark Go 2024 और ITEL P40 Plus इन दोनों की करेंगे आज unboxing नजर डालेंगे basic features, look designs, camera पर देखते हैं कौन सा स्मार्पोन आपके लिए रहेगा सबसे best First of all, दोनों के price को जान लेते हैं, Tecno Spark Go 2024 आपको मिल रहा है, Amazon पर 6,699 रुपेका, वही आईटल P40 Plus हो गया है आप 7,499 रुपेका, तो काफी सस्ता हो गया है यह स्मार्पोन जिसमें 7,000 mAh की बैटरी, 18W का fast charge support मिल जाता है, बड़ी display भी मिलती है दोस्तों, यहाँ पर साइड में कुछ highlight features mention किये हैं, इन्हें मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो में चैनल पर आयो, first time subscribe जरूर कर दीजिए, शुरुआत हम Tecno से करेंगे दोस्तों, सबसे उपर स्मार्पोन रखा हुआ है, जिस पर आपको सारी details mention मिल ज charger adapter, जो है 10W का 5V 2A की output rating इस charger से हमें मिलती है, और दोस्तों ये जो USB cable है वो type A to type C मिलती है, length और quality average दी गई है, वहीं आते हैं ITEL P40+, पर तो यहां भी सबसे उपर स्मार्पोन ही रखा हुआ है, और इसके भी highlight features को यहां पर especially इन्होंने mention किया हुआ है, इसके बाद box में operation होती है, तो कभी screen में कोई दिक्कत आ जाए, तो आप company में complain करके इसे ठीक करवा सकते है, warranty card, user manual और यह जो phone को safety देने के लिए cover है, वो थोड़ा सा hard type का मिलता है दोस्तों, लेकिन मजबूत है, इसके बाद जो charger adapter यहां पर दिया गया है, यह 18W का है दोस्तों, 18W की आप य दोनों smartphone पर सबसे पहले तो इन्हें rapper से करते हैं आजाद, और यह देखें दोनों smartphone के front side का look, size का बहुत बड़ा अंतर है दोनों smartphone में, यहां पर आप देख सकते हैं, ITEL P40+, काफी बड़ा है size में दोस्तों, और दोनों ही smartphone, punch hold display के साथ आते हैं, दोनों smartphone की power को हमने एक साथ on किया था दोस्तो, Tecno तो अभी तक on नहीं हुआ, अब जाके हुआ है, तो जल्दी fast on हो गया, P40+, back panel देखते हैं, दोनों smartphone के तो विल्कुल flat, plastic polycarbonate body मिलती है, और थोड़ा different back panel है दोस्तों, सबसे पहले Tecno का ही देख लीजे दोस्तों, तो यहां पर आपको matte type की finishing मिल जाती RGB type के lights नजर आ रही हैं, दोस्तों जो काफी कमाल के लग रहे हैं, दोस्तों यह color जो यहां पर किनारे किनारे दिख रहे हैं आपको, lens में हलके से उभार आपको देखने को मिलेंगे, dual camera के साथ आता है, यह smartphone वही पर जो ITAL P40+, है, इसका back panel में dual tone finishing मिलती है, नीचे matte type की और उ दोनों ही smartphone आपको primary camera दे रहे हैं, 13 Megapixel का, और दूसरा आपको AI lens camera मिल जाता है, with LED flashlight, front में तो दोनों ही smartphone 8 Megapixel selfie camera के साथ आते हैं, और corner चानों तरप से rounded, side panel विलकुल flat, right side में power on की, just for volume rocker, finger pin sensor, उपर की side आपको, ITAL में तो कुछी नहीं मिलता, लेकिन Tecno आपको dual studio speaker का support दे है, DTS sound का support आपको मिल जाता है, दोस्तो, इस Tecno की smartphone में, उपर भी speaker है, और नीचे भी speaker है, left side में sim tray और bottom में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और speakers, दोनों phone में दिये गए हैं, अब दोनों smartphone तो हमने already boot करके रखे हुए हैं, इनकी जो brightness है, इसे भी 100% कर लेते हैं, ताकि display और अच्छ से हम में देखने को मिल जाए, तो दोस्तो, यहाँ पार 480 nits तक की brightness आपको मिलती है, टेक्नो में, आइटेल में 500 nits तक की peak brightness, colors और display में जो brightness है, वो दोनों smartphone में काफी अच्छी मिल जाती है, edge और bezels corner उपर से पतले, नीचे चिन थोड़ी सी ज़्यादा आपको देखने को इसके बाद हम scroll up करें, तो सारे के सारे application हमारे सामने आ जाती है, pre-install application के साथ-साथ काफी सारे Bluetooth application जो की install तक नहीं होती, वो भी यहाँ पर आपको नजर आ जाएंगी, 90 Hz का refresh rate दोनों smartphone आपको दे रहे हैं, 6.56 inch की HD plus IPS LCD आपको टेक्नो में, आइटेल में 6.8 inch की HD plus IPS LCD दी गई स्क्रीन डेजुलेशन 7.20 x 16.12 pixel, 7.20 x 16.40 pixel pixel, 269 ppi, 263 ppi, अब दोस्तों दोनों smartphone की जो setting है, एक साथ open कर लेते हैं, setting का जो interface है, वो कुछ ऐसा आपके सामने खुलेगा, जहां सारे option आपको देख जाते हैं, उपर my phone का option दिया गया, इससे open करते हैं, दोस्तों तो यहाँ प certain के साथ आते हैं, दोनों smartphone, और जो processor आपको दिया गया है, दोनों smartphone में, वो भी एक जैसा ही मिलेगा, दोस्तों, 1.6 GHz का octa-core और chipset Unisoc T606 का दिया गया है, बाकी camera details को यहाँ पर mention किया हुआ है, और यहाँ नीचे RAM management को देखें, तो 3GB RAM मिलती है, टेक्नो में, और ITAL आपक टेक्नो आता है 64GB के storage के साथ, और ITAL आता है 128GB के storage के साथ, expendable memory को तो आप 1TB तक बढ़ा सकते हैं, storage type, टेक्नो में आपको EMMC 5.1 का, और ITAL में आपको UFS 2.2 का दिया गया है, और अब एक छोटी सी नजर दोनों smartphone के camera पर डालते हैं, rear camera को normal mode में हमने open करके रखा हुआ है, color क थोड़ा आंतर आ रहा है, दोस्तों, यहाँ पर different color के हैं, दोनों के smartphone के camera, लेकिन आप clarity notice कीजिए, price के इसाब से मैं कहूंगा, दोनों smartphone में आपको अच्छे camera मिल जाते हैं, zooming power देखें तो 4X और यहाँ भी 4X, दोनों smartphone से 4X तक आप zoom कर सकते हैं, लेकिन zoom quality भी ज्यादा better, म आपको colorful camera पसंद आते हैं, तो ITAL का camera आपको बहुत बढ़िया पसंद आएगा दोस्तों, और जो video mode है, उसमें आप 1080p में 30fps में दोनों smartphone से video को suit कर सकते हो, super night mode, portrait option दोनों में मिल जाता है, और यह है दोनों smartphone के front selfie camera, तो selfie camera में जो actual natural color आ रहे हैं, वो techno के mobile से आ रहे हैं, दोस् जूम सपोर्ट भी मिल जाता है, 2X का जूम सपोर्ट मिलता है आपको, ITAL में जबकि टेक्नो में आपको हलका सा जूम सपोर्ट मिलेगा, जिसमें 2X ना मिल नहीं है, तो friends, ये थे टेक्नो और ITAL कंपनी के सस्ते budget range में आने वाले बहतरीन smartphone, दोनों ही smartphone अपनी अपनी business हो जाती है और आप परिशान हो जाते हैं, तो ये 7000 mh की battery वाला phone दो दिन आराम से चल जाएगा दोस्तों, अगर आपको movies देखने का सौक है, तो बड़ी display आपको इसमें मिल जाती है, 90 Hz का refresh rate भी दिया गया iPhone में, तो मेरे इसाब से तो मुझे यहाँ पर personally ITAL P40 Plus पसंद आय तो दोस्तों ये smartphone भी बढ़िया है, 6699 रुपे में, इसका एक और features आपको दिखाते हैं, जैसी मैं इसे charger से connect करता हूँ, तो देखिए आपर dynamic Iceland type का बन गया है, जो काफी अच्छी, काफी हद तक आपको iPhone की feeling दिलाएगा, लेकिन मैं इस phone को इसलिए recommend नहीं कर रहा आपके ल से और बच जाएंगे, टेकनों का छोड़के, अगर आप Infinix Smart 8 SD को लोए, वैसे दोस्तों company एक ही है, दोस्तों आप ये ने सोचे कि ये बड़ी company है, वो छोटी company है, सब एक जैसा रहता है, इन सभी company हो का, इंटरफेस एक जैसा है, blood wear application सभी दिंगे, बाकी तो normal use के लिए ब gaming के लिए नहीं बने हुए, ये smartphone normal use के लिए, अगर आप online study करते हो, student हो, या फिर हमारे parents जो है, वो अभी features phone से shift हो गये है, smartphone की और, तो उनको भी बहुत मज़ा आएगा इन smartphone को चलाने में,